Bihar के वैशाली जिले के सराय थाना अंतर्गत हाजीपुर में जदयू नेता की गाड़ी ने आठ लोगों को रौंद दिया, जिसमें एक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं सात लोगों की हालत चिंताजनक बनी हुई है। आपको बताते चले कि आज से लगभग तीन से चार दिन पहले मधेपुरा डीएम की गाड़ी ने चार लोगों को रौंद दिया था, जिसमें से तीन की मौत हो गई थी। वहीं गया में भी भयानक बस हादसा हुआ है और हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर मधेपुरा डीएम की गाड़ी से कुचलने के बाद मधेपुरा डीएम पर क्या कार्रवाई हुई है, जदयू नेता की गाड़ी से आठ लोगों को रौंदने के बाद एक की मौत के बाद क्या कार्रवाई हुई है और तमाम बातें इस तीन से चार मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल आपको बताते चले कि छठ पर्व के दौरान मधेपुरा डीएम की गाड़ी से चार लोगों को कुचल दिया गया था, जिसमें तीन लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई थी और मधेपुरा डीएम जो है वो एक बाइक से फरार हो गए थे। उन्होंने घायलों को अस्पताल पहुंचाने की भी जहमत नहीं उठाई, लेकिन इसके बाद सरकार की तरफ से जो एक्शन लिया गया है उसे जानकर आप और हैरान रह जाएंगे। दरअसल आपको बताते चले कि मधेपुरा डीएम पर किसी तरह की कोई भी कार्रवाई नहीं की गई, जबकि मधेपुरा डीएम छठ पर्व के दौरान अपने जिले से ड्यूटी से गायब थे। उनका मोबाइल जो है वो रेंज से बाहर था। इसके बावजूद सरकार ने मधेपुरा डीएम पर कोई कार्रवाई नहीं की और सरकार उन्हें बचाने की तमाम जुगत भी आ रही है। प्रशासन ने भी कोई भी कार्रवाई नहीं की। इससे आप समझ सकते हैं कि आखिर ये लोग अपने आप को क्या समझते हैं। दरअसल Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar अब पहले वाले नहीं रहे। अगर वो पहले वाले रहते तो मधेपुरा डीएम पर जरूर कार्रवाई की जाती, लेकिन तीन लोगों के हत्या के आरोपी डीएम पर किसी तरह की कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। वहीं आपको बताते चले कि इसी सबसे अपराधियों का और दबंगों का मनोबल बढ़ता चला जा रहा है और इसी क्रम में बताया जा रहा कि Bihar के वैशाली जिले के हाजीपुर के सराय थाना अंतर्गत जदयू नेता की एक गाड़ी ने आठ लोगों को रौंद दिया और जो खबर आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा कि घटना हाजीपुर के सराय थाना क्षेत्र के रजौली गांव की है, जहां सड़क किनारे बालू की गाड़ी थी। इसी दौरान तेज रफ्तार से आ रही जदयू नेता की गाड़ी के चालक ने अपना आपा खो दिया और सड़क किनारे घर के दरवाजे पर खड़े सात लोगों को रौंद दिया। इस दर्दनाक हादसे में सुरेंद्र चौधरी नाम के एक व्यक्ति की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं इस घटना में कई महिला और लड़कियां घायल हैं और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये सारे लोग एक ही परिवार के थे और बताया जा रहा कि घायलों का इलाज हाजीपुर सदर अस्पताल में किया जा रहा है। वहीं तीन लोगों को जिनकी हालत चिंताजनक बनी हुई थी उन्हें पीएमसीएच रेफर कर दिया गया है। वहीं जख्मी के परिजनों ने बताया कि घटना में टोटल सात लोग जख्मी हुए हैं, जिसमें से एक की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। जदयू नेता की गाड़ी से हादसा हुआ है। गाड़ी में जदयू नेता का बोर्ड लगा हुआ है। इस मामले में सदर एसडीपीओ ओम प्रकाश ने बताया कि बालू वाला ट्रक सड़क किनारे लगा हुआ था, जिससे बचने के लिए गाड़ी नियंत्रित हो गई, जिसमें यह हादसा हो गया। तीन लोग जख्मी हैं और एक की मौत हो गई। वहीं घटना के बाद ड्राइवर और गाड़ी के अंदर बैठे सभी लोग भाग गए। गाड़ी किसकी है अभी तक इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। ये दरअसल अब डीएसपी का बयान है कि गाड़ी किसकी है इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई है, जबकि गाड़ी के नंबर से कोई भी व्यक्ति किसी का भी एम परिवहन ऐप आता है, उस ऐप में जाकर के कोई भी गाड़ी का नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर आप डालते हैं तो गाड़ी के मालिक और उसका पूरा का पूरा एड्रेस आ जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस डीएसपी के महोदय के बयान के बाद ये बात साफ-साफ झलक रही है कि जदयू नेता को भी बचाने की तमाम कोशिशें शुरू हो चुकी है। ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से मधेपुरा के डीएम को बचाने की कोशिश की जा रही है। आपको बताते चले कि Bihar में जंगल राज और गुंडा राज चरम सीमा पर है। दूसरा, जो भी डीएम है, जो भी पदाधिकारी है, अब वो लोगों को रौंद रहे हैं। खुलेआम हत्याएं हो रही है, रोड रेज के नाम पर हत्याएं हो रही है, लेकिन इन सभी को बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। इस मामले में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।